Hello investor, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, आज हम अगर बात करें इंडियन मार्केट की, तो जहां हमको निफ्टी, बैंक निफ्टी में अच्छी खासी गिरावट दिखाई दी, यानी कि वीकनेस दिखाई दी। वहीं पर जो फर्टिलाइजर्स कंपनियां हैं उनके शेयरों में हमें ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई दी है। उसके पीछे का रीज़न क्या है, साथ ही साथ Khaitan chemicals and fertiliser limited के शेयर्स में आपको करना क्या है, हर एक बात पर हम यहाँ पर डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बिजनेस स्टैंडर्ड का एक आर्टिकल है जहां पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ खैतान केमिकल ही नहीं, जो भी मार्केट में फर्टिलाइज़र कंपनियों से लिस्टेड जो कंपनियां हैं स्टॉक मार्केट में जो फर्टिलाइज़र का काम करती हैं, उसमें एम एफ एल की बात हो, फैक्ट की बात हो, नेशनल फर्टिलाइज़र्स की बात हो, Mangalore chemicals and fertilizers limited की बात हो, या Khaitan chemicals and fertiliser limited की बात हो, या Rcf की बात हो, हर एक स्टॉक में हमको दस से लेकर यहाँ पर आठ आठ प्रतिशत आठ प्रतिशत से लेकर करीब बीस प्रतिशत की तेज़ी दिखाई दी। अब इस तेज़ी के पीछे का सबसे जो बड़ा कारण यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक एक्सपेक्टेशन यहाँ पर बताई जा रही है कि एडिशनल फर्टिलाइज़र सब्सिडी की, और साथ ही साथ रूसी मीडिया की रिपोर्ट की माने तो उनके मुताबिक रूस सभी तरह के फर्टिलाइज़र्स पर करीब चार सौ पचास डॉलर प्रति टन के कट ऑफ प्राइस के साथ साढ़े तेईस प्रतिशत फीसदी की, यानी कि साढ़े तेईस प्रतिशत का जो भी एक्सपोर्ट ड्यूटी है वो लगाएगा, जो कि यहाँ एक जनवरी दो हज़ार तेईस से लागू हो जाएगी। और तो जैसे ही ये आर्टिकल न्यूज़ में मीडिया में आया, हमें फर्टिलाइज़र्स कंपनियों के शेयर में अच्छी खासी तेज़ी दिखाई दी है। अगर हम बात करें पिछले लास्ट बीते हुए एक मंथ की, यानी कि पास्ट वन मंथ की बात अगर करी जाए तो M F L, fact, R C F, N F L के शेयरों में हमको करीब थर्टी एट परसेंट से लेकर सिक्सटी परसेंट की तेज़ी दिखाई दी है। अब आप जो भी हमारे पुराने व्यूवर्स हैं, आप सभी ये प्रश्न भी मुझसे पूछ सकते हैं कि सर इन चीज़ों को बताने से फ़ायदा क्या अब है, क्योंकि मैं आप लोगों से मेरा जो कमिटमेंट है कि मैं उन स्टॉक्स के बारे में समय समय पर बताता रहूँगा कि जिनमें तेज़ी आने वाली है, और तेज़ी आने से पहले भी आप लोग उस स्टॉक को ट्रेड कर पाओ और यहाँ पर प्रॉफिट बना पाओ। लेकिन कुछ मेरे हेल्थ इशू को लेकर कर हम वीडियो ज़्यादा अपलोड नहीं कर पा रहे थे बीच में, जिसमें अगर हम बात करें यहाँ पर फैक्ट के शेयर्स के बारे में, तो यहाँ पर जो भी हमारे पेड मेंबर हैं, जो भी हमारे डेमो मेंबर्स हैं, आप सभी को पहले क्लियर बताना चाहता हूँ कि हमारी एक पेड सर्विस भी चलती है, जो कि हम सेवन डेज़ के लिए डेमो के तौर पर फ्री ऑफ कॉस्ट कॉल्स दे रहे हैं। अगर आपको भी सर्विस का फ़ायदा उठाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। सर्विस अच्छी लगती है तो आप नॉमिनल से चार्जेस हैं जिनको पे कर कर आप सर्विस को कंटिन्यू भी कर सकते हो। नहीं भी करते हो फिर भी मैं यहाँ पर डेली बेसिस पर एक वीडियो लाता हूँ और उन स्टॉक्स के बारे में बात करता हूँ जहाँ पर तेज़ी आने से पहले आपको बताया जाए और आप टेक्निकल्स के माध्यम से वो समझाने की कोशिश भी करता हूँ कि क्या वो रीजंस हैं, क्या वो रेजिस्टेंस है, क्या वो सपोर्ट है जहाँ पर आपको एसएल लेना है और प्रॉफिट बुक करना है, ताकि जो भी आपकी ट्रेडिंग जर्नी है उसमें आप अपने पोर्टफोलियो को ग्रीन कर सकें। तो यहाँ पर अगर हम बात करें फैक्ट की, तो जो भी हमारे Demo Group के मेंबर हैं या जो भी हमारे प्रीमियम ग्रुप के मेंबर हैं, उनको हमने फैक्ट के स्टॉक को करीब एक सौ छियालीस रुपये से लेकर एक सौ चौवालीस रुपये के आसपास के प्राइस के ऊपर बाय करने की सलाह दी थी। जो यहाँ पर हमारा एसएल था वो 137 का था और इसके अलावा जो हमने टारगेट दिए थे 160 से लेकर 175 तक के। उसके बाद यहाँ हालांकि हमने अपने टारगेट को रिवाइज भी किया था और आज अगर आपने देखा होगा तो खासकर फैक्ट के अंदर हमको 20% का सर्किट भी लगता हुआ दिखाई दिया है। तो अब यहाँ पर आप सब समझ तो गए होंगे कि इस मीडिया, इस रिपोर्ट के आने के बाद यहाँ पर हमको फर्टिलाइज़र के कंपनियों में शेयर में तेज़ी क्यों दिखाई दी। अगर हम पूरी रिपोर्ट की माने यहाँ पर तो प्रभुदास लीलाधर के जो एक आपका रिसर्च है, रिसर्च सेंटर है, रिसर्च एनालिस्ट हैं जो इनके मिस्टर हिमांशु बिनानी, इनके अनुसार रूस द्वारा निर्यात किए जाने वाले अधिकांश जो फर्टिलाइज़र्स यूरोपीय क्षेत्र हैं उसमें बड़े पैमाने पर इनका उपयोग किया जाता है। हालांकि इसका स्पष्ट रूप से भारत पर भी प्रभाव पड़ने वाला है। आयात की लागत जो है यहाँ पर करीब सेवेंटी डॉलर प्रति टन तक बढ़ाने की संभावना भी बताई जा रही है। हाँ, उसके अलावा हाल ही में अगर हम बात करें एफ वाई ट्वेंटी थ्री में तो जो भी फर्टिलाइज़र सब्सिडीज़, जो भी फर्टिलाइज़र कंपनियां हैं, जो भी सब्सिडीज़ यहाँ पर है देखी गई है, उसमें कमी की सरकार की घोषणा में कोई बदलाव नहीं किया गया है, क्योंकि यहाँ पर एफ वाई ट्वेंटी थ्री में इन्होंने अपनी जो भी बुक्स है उसको पहले से क्लोज कर दिया था। बल्कि इसके अलावा जो एनालिस्ट हैं जो हैं मिस्टर हिमांशु बिनानी जी, उनका मानना है कि हमारा विचार ये भी है कि जो ब्रोकरेज फर्म ने एक सेक्टर अपडेट में कहा है कि अगले फाइनेंशियल ईयर 2024 तक की अगर हम बात करें यहाँ पर तो सब्सिडी बढ़ने की संभावना है। इससे पहले 10 दिसंबर को बिजनेस स्टैंडर्ड ने खबर दी थी कि वित्त मंत्रालय ने वित्त वर्ष 2022-23 में अनुदान की पूरक मांगों की पहली किस्त के माध्यम से करीब 4.36 ट्रिलियन डॉलर रुपए के अतिरिक्त सकल खर्च के लिए संसद की मंजूरी भी मांगी है। उर्वरक यानी फर्टिलाइजर जो भी सब्सिडी है उसके लिए करीब एक लाख नौ one point zero nine lakh crore रुपए में से तेईस हज़ार एक सौ बाईस करोड़ रुपए पी एंड के यानी कि फॉस्फेटिक और पोटासिक और करीब छियासी हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए यूरिया के लिए आवंटित किए गए हैं। तो या उर्वरक जो भी फर्टिलाइज़र सब्सिडी है इसके लिए एक लाख एक one point zero five lakh crore रुपए के बजट आवंटन के अतिरिक्त है। समाचार पत्र में यह भी बताया गया है कि अतिरिक्त आवंटन का जो उद्देश्य है वो उर्वरकों और कच्चे माल की अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में तेजी, जो तेजी से वृद्धि हो रही है उसके कारण जो भी किसानों की मदद हो सके, यानी कि जो इनके अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में जो भी रॉ मटेरियल जो ये परचेज़ करते हैं उसमें जो तेज़ी की वजह से इनके दाम ना बढ़ें और किसानों की मदद करी जाए, इसलिए ये सब चीज़ें यहाँ पर जो सरकार सब्सिडी दे रही है, सरकार द्वारा मदद करी जा रही है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें Khaitan chemical chemical and fertilizers की, तो अभी हमारा करीब वन मंथ पहले एक वीडियो आया था, one month I think one and half month पहले एक वीडियो आया था Khaitan Chemicals लिमिटेड के ऊपर, जहां पर हमने स्टॉक को यहां पर आपकी अगर बात करें जाएँ तो करीब जब स्टॉक यहाँ पर सेवेंटी रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था, सेवेंटी से सेवेंटी थ्री के प्राइस रेंज पर, तो हमने कहा था कि अगर आप यहाँ पर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का है तो आप इस स्टॉक को होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। और अगर आप फ्रेश एंट्री बनाना चाह रहे हैं, यानी कि जो भी स्टॉक कुछ लोगों के क्या था यहाँ पर कि इस स्टॉक को इन्होंने जो भी इसका हाई लेवल था वहाँ पर बाय किया था, उसके बाद उनके बाइंग लेवल से करीब यहाँ पर हमको 50% की गिरावट दिखाई दी है। तो गिरावट दिखाई दी थी, जिसके कारण यहाँ पर कई सारे जो निवेशक हैं, जो हमारे भाई हैं, Khaitan Chemicals and Fertilizers के शेयर्स को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित दिखाई पड़ रहे थे। तो हमारा एक वीडियो यहाँ पर आया था जब हमने कहा था कि अगर आप एक स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप चाहो तो करेंट प्राइस पर स्टॉक को बाय कर कर चल सकते हो, और जो टारगेट आपको इस स्टॉक में दिखाई देंगे वो करीब यहाँ पर 82, 83 तक के भी दिखाई दे सकते हैं। तो अगर आज आपने देखा होगा तो वहाँ पर हमको ये टारगेट अचीव होते हुए दिखाई दिए हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमने एक बात और कही थी कि यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस भी आने वाला है, जो करीब यहाँ पर आपका 87 रुपीज़ से लेकर 87 रुपीज़ से लेकर करीब 90 रुपीज़ तक के आसपास का यहाँ पर रहने वाला है। तो जब तक स्टॉक 92 के लेवल को होल्ड नहीं करता है, ब्रेक नहीं करता है, तब तक कोई भी आप यहाँ पर लॉन्ग व्यू पोजीशन मत बनाइए, आप स्विंग ट्रेडिंग के ज़रिए ही यहाँ पर स्टॉक में ट्रेड करिए। और क्योंकि अभी हाल ही अभी अगले मंथ यानी कि आने वाले एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर क्वार्टर वन के रिजल्ट्स भी स्टार्ट, माफ़ करिएगा, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स की भी यहाँ पर आना आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये देखना काफ़ी महत्वपूर्ण होता है क्योंकि कि रिजल्ट्स कैसे रहते हैं, क्योंकि यहाँ पर सरकार द्वारा बहुत ज़्यादा मदद करी जा रही है और यहाँ पर कई सारे सेक्टर्स की जो कंपनियाँ हैं उसके रॉ मटेरियल की कॉस्ट में यहाँ पर हमको फोर्टी परसेंट तक की गिरावट भी दिखाई दी है। तो हो सकता है कि जो भी इनका मार्जिन इम्पैक्ट पड़ने वाला था आने वाले जो अपकमिंग क्वार्टर्स हैं यानी क्वार्टर थ्री में इसमें सुधार दिखाई दे और यहाँ पर अच्छे रिजल्ट्स भी यहाँ पर कंपनी पेश करे। तो अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर आप इस स्टॉक को बाय कर कर चल सकते हो। और यहाँ पर व्यू मैं फिर से कह रहा हूँ लॉन्ग टर्म का व्यू है तभी स्टॉक को बाय कर कर चलना है। और अगर स्विंग ट्रेडिंग भी करना चाहते हैं तो अगर नाइन्टी टू के प्राइस को स्टॉक होल्ड कर रहा है, तो आप इसको इसमें एक फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। जो आपका यहाँ पर एसएल रहने वाला है वो एसएल रहेगा करीब एटी फाइव रुपीज़ का। टारगेट यहाँ पर वही रहेंगे जो आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी से लेकर वन हंड्रेड फिफ्टी तक के दिखाई दे सकते हैं आने वाले अपकमिंग ट्वेल्व मंथ के अंदर। तो ज़रूर इस स्टॉक को आपको फोकस में रखना है, सिर्फ इसी स्टॉक को नहीं, जो भी यहाँ पर मैंने अभी यहाँ पर कंपनियाँ डिस्कस किया है, चाहे वो एम एफ एल हो, फैक्ट हो, आर सी एफ हो या फिर नेशनल फर्टिलाइज़र हो, हर एक सेक्टर की कंपनियों पर आपको नज़र बनाकर रखनी है। तो अगर अभी कोई भी क्वेरी आपको इसी स्टॉक से रिलेटेड है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप कर यहाँ पर हमसे पूछ सकते हैं। तो एक बात कंक्लूजन और निकालना चाहता हूँ कि जो भी स्टॉक, जो भी स्टॉक, जो भी निवेशक ने हमारे इस स्टॉक को बाय किया था हमारे द्वारा बताए गए लेवल पर, तो यहाँ पर वो चाहें तो प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। अगर आपका थोड़ा सा रिस्क लेने की कैपेसिटी है तो आप इस स्टॉक में यहाँ पर करीब करीब एटी, सेवेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास का आप एक एसएल रखिए और यहाँ पर फर्दर नाइन्टी रुपीज़ के टारगेट के लिए स्टॉक को होल्ड एंड कंटिन्यू भी कर सकते हैं। यहाँ पर ये याद जरूर है कि सेवेंटी नाइन से लेकर मैं आपको बताना चाहता हूँ करीब करीब सेवेंटी फोर तक के यहाँ पर आप एसएल लेकर चल सकते हैं। अगर आपका रिस्क थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं तो सेवेंटी फोर का एसएल लगाइए, रिस्क थोड़ा कम लेना चाहते हैं तो सेवेंटी नाइन का एसएल लगाइए और नाइन्टी के लेवल के लिए स्टॉक को होल्ड एंड कंटिन्यू यहाँ पर कर सकते हैं। तो आई होप सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी तक आपने हमारे डेमो ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जाकर ज्वाइन कर लें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।